जारकन सरकार की खरेन सची पूजा सिंगल को मन्रेगा घोटाले में गरफतारी कर ली गई है बुद्वार की शाम एडी नों ने गरफतार करने के बाद पोर्ट में पेश किया गरफतारी के बाद पूर एडी तारले में पूजा सिंगल को मेडिकल जांच हुई ED ने अब तक की जात में पूजा सिंगल वा उनके पती अभिशेग जांग को मनी लॉंडरिंग मामले में दोशी पाया है ED आई इस पूजा सिंगल को पांस दिनों की रिमांट पर लेकर पूश्टाश करेगी अदालत ने इसकी जाधा दे दी है आरोपी को जिल भेजने की तैयारियां की जा रही है ED पूजा को गुरवार की सुभा अपने कबजे में लेकर पूश्टाश करेगी बता दे कि इससे पहले ED ने मामले को गंबीरता से देखते हुए पूजा सिंगल और अभिशेक जाक के विदेश जाने पर रोक संबंदी पत्र भी CBI को भेजा था इसमें लुकाउट सर्कुलर जारी करने की मांग की गई थी ED ने पूजा सिंगल और उनके पती के करीबी C.A. सुमन कुमार की ओर से पूस्ताच के दोयान की गई बयानों के आधार को मानते हुए मनी लॉंडरिंग मामले में शामिल पाया था आपको बता दे कि पूजा सिंगल मामले में ED ने टीम गुरुवार को कॉलकत्ता कि अभिजीत सेन के टिकानों पर छापे मारी की सूत्रों के मुताबिक कंस्ट्रक्शन वा इंट्रीड डिजाइनर के कारोबारी अभिजीत ने जहारकन के कई विरोकिट से पैसे को निवेश किया था अभिजीत की तलाज में ED को भी है लेकिन बुद्वार को वे नहीं मिला ED ने पांच टीमों को कॉलकत्ता सेन जोदपूर पार किस्तित आवास समित कई जवों पर छापे मारी की ED के अधिकारियों के मताबिक पूजा सिंगल से जोड़े मनी डॉंडरिंग केस की जाच आए तत्यों के आधार पर ED की कारवाई की है बताया जाता है कि छापे मारी के दुरान कई सब्वूत मिलने के बाद ही ED ने पूजा सिंगल को गरफतार किया है आज ही खबर मस इतना ही बाकी खबरों के जुड़े रहे हमारे चैनल वी नेशन मियूस के साथ